Welcome to student, this is Anuj Malik और हम कंप्लीट कर रहे हैं B A B S C B com का 3rd semester से संबंधित एक पेपर है Co-Curricular Exam, जो सभी बच्चों के लिए कंपलसरी होता है और ये टोटल 75 मार्क्स का होता है, जिसमें 100 क्वेश्चंस एमसीक्यू फॉर्मेट में आपके एग्जाम में आते हैं। इस पेपर से संबंधित ये आपके सेकंड यूनिट होगी, मतलब इससे पहले हम एक यूनिट कंप्लीट कर चुके हैं जिसको हमने 3 वीडियोस में कंप्लीट किया है। यदि आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, वहाँ पर आपको पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको वहाँ से नहीं मिल पाता है तो चैनल की प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसी चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपका यदि बीए में इंग्लिश सब्जेक्ट है तो उसका पूरा कोर्स भी कंप्लीट कराया जा रहा है। आपकी प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और चैनल के प्लेलिस्ट में ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। इस यूनिट का नाम होगा आपका निर्णय लेने में समग्र दृष्टिकोण, Holistic Approach In Decision Making. यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि चैनल ग्रो करे और हम साथ मिलकर के अपने लक्ष्यों को प्राप्त करें। पहला क्वेश्चन है आपका, निर्देशन क्या है? निर्देशन मतलब गाइडेंस। गाइडेंस क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका, यह अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए संगठन में लोगों को निर्देश देने, मार्गदर्शन करने, परामर्श देने, प्रेरित करने और नेतृत्व करने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। इसका सिंपली मीनिंग ये हुआ कि जब कोई कंपनी होती है तो उस कंपनी के अंदर विभिन्न प्रकार के लोग कार्य करते हैं, जिनको आप वर्कर या एम्प्लॉयज़ बोलते हैं। उन एम्प्लॉयज़ को कार्य करने के लिए गाइडेंस देना, उन एम्प्लॉयज़ को कार्य करने के लिए इंस्ट्रक्शन देना, ये प्रोसेस जो होता है इसको निर्देशन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, रामकृष्ण परमहंस का जन्म कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर आपका बन जाएगा 1836। अगला क्वेश्चन, नैतिकता के नियमों को और क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है आपका कानून, मतलब ऐसे नियम, ऐसे रूल्स जो सभी के लिए मैंडेटरी होते हैं, जिनको सभी को फॉलो करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 4, चार वेदों की अवधि क्या है? मतलब जो वेद होते हैं हमारे वो चार होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद एवं अथर्ववेद। तो इनका टाइम पीरियड क्या है, ये कब थे, कब इनका आ, मतलब इनको कब फाउंड किया गया था?
तो इसका राइट आंसर है आपका 1200 से 800 ईसा पूर्व। तो इसका मतलब ये हुआ कि 2023 चल रहा है तो उससे पहले 800 से 1200, मतलब 2800 से 4000 साल का जो इनका टाइम पीरियड है लगभग ऐसा मान सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका, नैतिकता कौशल है, मोरालिटी कौन सा स्किल है, आप इसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो इसका राइट आंसर है आपका आचार संहिता। आचार संहिता का मतलब होता है चरित्र के नियम, कि आपका जो आपका आचरण है, बिहेवियर है, वो किस प्रकार का होना चाहिए। कर्तव्यनिष्ठा, ड्यूटी, दक्षता, स्किल, दृढ़ता, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्गनेस, स्ट्रेंथ, मतलब यदि आपको अपने कार्य को करना है तो उसके लिए आपको स्ट्रॉन्ग बन के रहना चाहिए। और समय की पाबंदी मतलब पंक्चुअलिटी। अगला क्वेश्चन है आपका, कुलक्षपात क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका दोस्तों या रिश्तेदारों को किराए पर लेना और पक्षपात का काम दिखाना। मतलब बेसिकली ये कहना चाहते हैं कुलक्ष है ना, कुल अपने रिलेटिव्स को जॉब दिलाना, चाहे वो लायक हो या ना लायक हो, और पक्षपातपूर्ण सिलेक्शन करना, मतलब अपने खास को, चाहे उनमें स्किल हो या ना हो, लेकिन उनको जॉब दिला देना। बाकी जो स्किल्ड भी है, टैलेंटेड भी है, उनको जो जॉब या चांस से वंचित कर देना। क्वेश्चन नंबर सेवन, दृढ़ता का अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर है सफल होने में कठिनाई या देरी के बावजूद भी कुछ करते रहना। मतलब आप अपने लाइफ को लेकर के, अपने गोल को लेकर के इतने ज़्यादा स्ट्रोंग हैं कि चाहे कितनी बड़ी प्रॉब्लम क्यों ना आ जाए, आप रुकेंगे नहीं। क्वेश्चन नंबर एट, नीतिगत निर्णय लेते समय इनमें से कौन सा प्रश्न नैतिक मुद्दों से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर है आपका सी, नीति निर्णय को सत्तारूढ़ सरकार के नाम और लाभों को कैसे दिखाया जाना चाहिए। तो यहाँ पर इसका संबंध नीतिगत निर्णय मतलब मॉरल डिसीजन से संबंधित नहीं है, क्योंकि यदि आप कोई डिसीजन केवल इस वजह से लेते हैं कि फ़िलहाल कौन सी पार्टी की सरकार है या गवर्नमेंट किसकी है, उसके फेवर में आप डिसीजन लेते हैं, इंडिपेंडेंटली डिसीजन नहीं लेते हैं, तो आपका डिसीजन गलत होगा। इससे संबंधित आप चीज़ों को समझ लीजिए और कौन-कौन सी बातें ऐसी हो सकती हैं जो नीतिगत निर्णय को पोषित करती है, उसके फेवर में जाती है। जैसे सार्वजनिक भागीदारी के साथ गोपनीयता की आवश्यकता को कैसे संतुलित किया जाना चाहिए, हितों के टकराव की घटनाओं में क्या प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए और नीति निर्णय निर्माताओं के व्यवहार को निर्देशित करने वाले मानदंड और मूल्य क्या होने चाहिए। ये इम्पोर्टेंट बातें हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, इनमें से एक सामाजिक सिद्धांत क्या है, सोशल थ्योरी क्या है, जो यह समझने का प्रयास करता है कि क्यों समाज विभिन्न सामाजिक संस्थाओं के बीच संबंधों पर ध्यान केंद्रित कर कार्य करता है और समाज का निर्माण करता है। मतलब क्वेश्चन ये कह रहा है आपसे कि ऐसी कौन सी थ्योरी है, ऐसा कौन सा सिद्धांत है जो ये बताना चाहता है कि समाज जो होता है विभिन्न सामाजिक संस्थाओं के बीच जो सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सोशल ग्रुप आप जिसको बोल सकते हैं, वो एक साथ मिलकर ये काम क्यों करते हैं। तो इस रिलेशन को शो करने का जो सिद्धांत है उसका राइट आंसर होगा निश्चयात्मकता, पॉजिटिव पॉजिटिविज्म। अगला क्वेश्चन है, नैतिक आचरण की जांच के लिए निर्धारित छह प्रश्नों की सूची में से कौन सा प्रश्न शामिल नहीं है। नैतिक आचरण मतलब मोरल, आप कैसे कह सकते हैं कि किसी व्यक्ति ने बिहेवियर मोरलिटी के तहत किया है और किसने मोरलिटी के नियम को तोड़ा है। तो ये टोटल छह प्रश्न हैं, इनमें से तीन यहाँ पर शामिल किए गए हैं, चौथा शामिल नहीं किया गया, तो वो कौन सा नियम है। तो क्या आप अपने बच्चों को भी यही सिखाना चाहेंगे? ये वो प्रश्न है जो मोरलिटी के दायरे में या मोरल कैरेक्टर के दायरे में नहीं आता। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रबंधकीय नियंत्रण से क्या तात्पर्य है, मतलब मैनेजमेंट कंट्रोल इसको आप बोलेंगे, इसका क्या मतलब है। तो इसका राइट आंसर है आपका, यह अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए संगठन के लोगों को निर्देश देने, परामर्श करने, मार्गदर्शन करने, प्रेरित करने और नेतृत्व करने की प्रक्रिया को प्रदर्शित करता है, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा निर्देशन के तत्वों का गठन करता है। मतलब ऐसा कौन सा ग्रुप है जो आपका निर्देशन मतलब गाइडेंस को सपोर्ट करता है, गाइडेंस के अंदर आता है। तो इसका राइट आंसर है ये सभी। ये सभी कौन कौन, मतलब पर्यवेक्षण, पर्यवेक्षण का मतलब होता है ऑब्जर्वेशन करना, प्रेरणा मोटिवेशन देना, नेतृत्व लीडरशिप करना और संचार कम्युनिकेट करना। तो ये सारे के सारे गुण आपके गाइडेंस में आते हैं, निर्देशन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है, निम्नलिखित में से किसके नियंत्रण की विशेष, किसे नियंत्रण की विशेषताओं के रूप में जाना जा सकता है। नियंत्रण मतलब कंट्रोल, ठीक है, या आप इसको डिसिप्लिन भी बोल सकते हैं।
तो इसका राइट आंसर आपका बन जाएगा ई, उपरोक्त सभी। मतलब कौन-कौन सी बातें हैं। यह एक मौलिक प्रबंधन कार्य है, फंडामेंटल मैनेजमेंट प्रिंसिपल कह सकते हैं आप इसको। यह सर्वव्यापी है, यूनिवर्सल है। यह एक बार की गतिविधि है, इसका संबंध केवल आगे की ओर देखने से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है आपका, नवीन एक बहुराष्ट्रीय संगठन के प्रबंधक है। मतलब नवीन एक व्यक्ति है और बहुराष्ट्रीय संगठन का प्रबंधक है, मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का एक मैनेजर है, आप ऐसा बोल सकते हैं। उसका मानना है कि कंपनी के कर्मचारी आलसी होते हैं और उनसे ज़्यादा महत्वाकांक्षा, उनमें ज़्यादा महत्वाकांक्षा नहीं है। मतलब वो मानता है कि जो वर्कर्स हैं वो बहुत थके हारे हैं, पॉजिटिव एटीट्यूड नहीं रखते हैं। डगलस मैकग्रेगर के दृष्टिकोण के आधार पर नवीन को प्रबंधक के किस रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? मतलब इसको किस प्रकार के मैनेजर की कैटेगरी में रखा जा सकता है? तो इसका राइट आंसर आपका होगा सिद्धांत एक्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपसे कह रहा है प्रबंधन प्रक्रिया के पांच तत्व हैं, तो ये तत्व कौन-कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर है नियोजन करना, प्लानिंग करना, नेतृत्व लीडरशिप करना, आयोजन, और इसके बाद है आपका आयोजन, मतलब एक प्रकार से चीज़ों को प्रैक्टिकल करना, प्रबंधन मैनेजमेंट करना, नियंत्रण कंट्रोल करना। तो ये सारी चीज़ें जो आपकी आएगी वो प्रबंधन की प्रक्रिया के अंदर आती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रबंधन के किस सिद्धांत में कहा गया है कि कर्मचारियों को केवल वरिष्ठ से ही आदेश प्राप्त करने चाहिए? वरिष्ठ का मतलब होता है सीनियर से। तो ऐसा कौन सा मैनेजमेंट सिस्टम है जो ये कहता है हमेशा कि अपने सीनियर से ऑर्डर लेने चाहिए, बाकी को ध्यान में नहीं रखना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है आदेश की एकता। ये प्रिंसिपल है आपका, क्योंकि यदि कोई भी ऑर्डर देगा और उसको आप फॉलो करोगे तो कुछ भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपका, मौजूदा और वांछित स्थिति के बीच विसंगति को क्या कहा जाता है? मतलब वर्तमान सिचुएशन और वो सिचुएशन जो आप चाहते हैं, मतलब आप वर्तमान सिचुएशन में किसी दूसरी सिचुएशन को चाहते हैं, आप वर्तमान सिचुएशन सेटिस्फाई नहीं है, तो इस सिचुएशन को आप क्या कहेंगे? आप अपनी प्रेजेंट सिचुएशन में इम्प्रूवमेंट चाहते हैं और जो आपने सोचा है कि सिचुएशन ऐसी होनी चाहिए, तो दोनों में जो गैप है, इस गैप को क्या कहा जाएगा? तो इसको कहा जाएगा समस्या।
प्रेजेंट सिचुएशन और फ्यूचर सिचुएशन जो आप चाहते हैं, इन दोनों के बीच में जो गैप है इसको प्रॉब्लम कहा जाता है। प्रॉब्लम तो है ही है ना। क्वेश्चन नंबर एटीन, संयुक्त प्रबंध परिषद एक संगठन में स्थापित की जाती है जिसमें कार्यरत होते हैं संयुक्त प्रबंधन परिषद, है ना। तो इसको आप बोल सकते हैं यूनाइटेड मैनेजमेंट काउंसिल। एक जगह बहुत सारे मैनेजमेंट के लोग जुड़े हुए हैं, तो इस संगठन को, इस ऑर्गेनाइजेशन को आप क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर है 500 कर्मचारी या उससे अधिक लोग इसके अंदर होते हैं, तब संयुक्त प्रबंधन परिषद का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर 19, एक संगठन के भीतर संसाधन अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए एक व्यवसाय का क्या बनाते हैं? तो इसका राइट आंसर है आंतरिक वातावरण। एक संगठन के भीतर बोला गया है, पहले तो ये समझ लीजिए, एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर एक सभी लोग मिलकर के क्या बनाते हैं, सिंपली आंतरिक वातावरण बनाते हैं, इंटरनल सिचुएशन क्रिएट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका, संगठनात्मक संरचना मुख्य तत्वों से मिलकर के बनी होती है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व इनमें से नहीं है? संगठनात्मक संरचना मतलब ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, ये किन चीज़ों से मिलकर के बनी होती है वो बताना है, और जो इनमें से नहीं है ये आपको आइडेंटिफाई करना है। तो इसका राइट आंसर है आपका समन्वय। बाकी तीनों चीज़ें संगठनात्मक संरचना में पाई जाती है, जैसे नियंत्रण की अवधि, केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण। ठीक है, नियंत्रण की अवधि का मतलब होता है कितने टाइम तक कंट्रोल करके रखना है सिचुएशन को, कितने टाइम तक वो सेंट्रलाइज होगी और कब उसको डिस्पर्स करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपका, जब एक प्रबंधक किसी निर्णय के लिए अभिप्रेत लक्ष्यों के बारे में बहुत कम जानता है और विकल्पों के परिणाम अभी अस्पष्ट होते हैं तो वह किस प्रकार की स्थिति में है? मतलब एक प्रबंधक है या आप इसको बोल सकते हैं मैनेजर है, और उसको ना तो ये पता कि उसका एम क्या है और उसको किसी लक्ष्य को प्राप्त करना है तो कौन से परिणाम प्राप्त करेगा जब क्लियर ही नहीं है, तो इस स्थिति को आप क्या बोलेंगे? तो इसका राइट आंसर है आपका अस्पष्टता, मतलब क्लैरिटी नहीं है, उसको खुद ही नहीं पता कि उसे करना क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है आपका, संचालन प्रबंधन का क्षेत्र निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उन्नति से रूपित होता है? संचालन प्रबंधन, ठीक है, तो इसका क्षेत्र किससे संबंधित होता है, डायरेक्टली आप ये बताना है। तो इसका राइट आंसर है आपका इन सभी से, मतलब जो संचालन प्रबंधन है वो रसायन विज्ञान और भौतिकी में भी यूज किया जाता है या वहाँ भी उसको उपयोग किया जाता है, औद्योगिक प्रौद्योगिकी और प्रबंधन विज्ञान में भी और सूचना विज्ञान में भी संचालन प्रबंधन का क्षेत्र माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, यह निर्धारित करना कि कार्यों को किस प्रकार समूहीकृत किया जाना है, मतलब जो वर्क है उनको कैटेगराइज करना है, अलग-अलग कैटेगरी में रखना है, किस प्रबंधन का हिस्सा है, तो इसे मैनेजमेंट का क्या कहा जाएगा? तो इसका राइट आंसर है आपका नियोजन करना। नियोजन मतलब प्लानिंग करना। निम्नलिखित में से कौन सा डेटाबेस प्रबंधन तंत्र का लाभ नहीं है? तो यहाँ पर कुछ ऐसा डेटाबेस है जो प्रबंधन तंत्र में इंक्लूड नहीं किया जाता, तो उसको क्या कहेंगे? तो इसका राइट आंसर आपका बनेगा उच्च अधिग्रहण लागत। ये डेटाबेस प्रबंधन में इंक्लूड नहीं होता। बाकी केंद्रीकृत नियंत्रण, बेहतर डेटा अखंडता और साझा डेटा, ये सब डेटाबेस प्रबंधन में इंक्लूड किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आपका, लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन शब्द का क्या अर्थ है? लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका मीनिंग बनेगा आपका उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी में देख ले क्या क्या है। सभी स्तरों के लोग व्यक्तिगत या सामूहिक रूप से परिणामों को उत्पन्न करने की अपनी क्षमता में लगातार वृद्धि कर रहे हैं और वे इसकी परवाह करते हैं। मतलब आप समझ लीजिए, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन सिंपल मान लीजिए एक ऐसा ग्रुप है जो नई चीज़ों को जानने में, सीखने में, समझने में इंटरेस्टेड है। तो ऐसा क्यों? क्योंकि उनको हमेशा अपनी स्किल को, अपनी कैपेसिटी को इम्प्रूव करना है। लर्निंग करेंगे तभी तो प्रोग्रेस करेंगे ना। दूसरा है एक सामूहिक आदर्श और एक दृष्टि। ये एक ग्रुप ड्यूटी भी है कि आप एक टीम के रिप्रेजेंटेटिव है या आप एक टीम है, और एक टीम हमेशा प्रोग्रेसिव होनी चाहिए, उसे प्रोग्रेस के रास्ते पर चलते रहना चाहिए। यह सीखने की संस्कृति शिक्षार्थियों के एक समुदाय को बढ़ावा देता है और सुनिश्चित करता है कि व्यक्तिगत शिक्षण समृद्ध करता है और संगठन को समग्र रूप से बढ़ाता है। मतलब ये एक लर्निंग कल्चर है सिंपली, और इस कल्चर को प्रमोट किया जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यदि कोई प्रबंधक विभिन्न राज्यों के लोगों के साथ व्यवहार करने में पक्षपाती है तो वह किस चीज़ का उल्लंघन कर रहा है? मतलब कोई मैनेजर है और वो अलग-अलग स्टेट के लोग हैं, तो अपने स्टेट के लोगों के साथ तो बढ़िया व्यवहार करता है, दूसरे स्टेट के लोगों के साथ कुछ अलग व्यवहार करता है, गलत व्यवहार करता है, तो वो कौन से सिद्धांत को तोड़ रहा है? तो इसका राइट आंसर है समानता का सिद्धांत। वो अपने अंडर में काम करने वाले लोगों के साथ समानता नहीं बरत रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, उत्तरदायित्व और प्राधिकरण का सिद्धांत किस बात पर बल देता है? तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका उत्तरदायित्व इज इक्वल टू प्राधिकरण। ठीक है, प्राधिकरण का मतलब होता है अथॉरिटी। ठीक है, अथॉरिटी। उत्तरदायित्व का मतलब होता है ड्यूटी। ड्यूटी और अथॉरिटी दोनों आपस में बराबर महत्व रखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, संगठन का हित कर्मचारियों के हित का स्थान ग्रहण कर लेता है। इससे यह स्पष्ट होता है कि यहाँ पे बोला गया संगठन का हित, कोई ऑर्गेनाइजेशन है और यदि उसको पावर मिलती है, है ना, वो उसका हित होता है, उसका बेनिफिट होता है, तो इसका मतलब है कि कर्मचारियों के कर्मचारी जो ऑर्गेनाइजेशन जिन कर्मचारियों के लिए बनाई गई है, यदि वो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रोंग होती है तो इसका सिंपली मतलब ये होगा कि जिन वर्कर्स के लिए, जिन एम्प्लॉयज़ के लिए ऑर्गेनाइजेशन बनी थी वो भी स्ट्रोंग बनेगी, मतलब ऑर्गेनाइजेशन भी स्ट्रोंग बनेगी और वर्कर्स भी, एम्प्लॉयज़ भी स्ट्रोंग बनेंगे। तो ये किस बात को इंडिकेट करता है? तो इसका राइट आंसर है आपका सामान्य हित के लिए व्यक्तिगत हित की अधीनता का सिद्धांत। संगठन जो होता है पूरे ग्रुप के लिए होता है और जब संगठन को मजबूत बनाया जाता है तो उसमें कई बार व्यक्तिगत लालच की अवहेलना की जाती है ताकि सबका फ़ायदा हो, सबको बेनिफिट मिले। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है आपका, प्रतिभा प्रबंधन से मिलकर बनता है, है ना। प्रतिभा मतलब टैलेंट, आपके पास टैलेंट है और उसको बढ़िया तरीके से मैनेज, उसका मैनेज करना है, उसको उससे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लेना है, तो इसमें कौन सी चीज़ें आपको ज़्यादा सपोर्ट करेगी? तो इसका राइट आंसर है प्रशिक्षण एवं विकास कार्यक्रम। इसको टी एंड डी बोलते हैं, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। तो यदि आपके पास टैलेंटेड लोग हैं, उनके अंदर गट्स है, स्टेमिना है, तो यदि आप उनको ट्रेनिंग देंगे और डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाएंगे तो वे और ज़्यादा आपकी कंपनी के अंदर सपोर्ट करेंगे, कंट्रीब्यूट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, प्रबंधन के विचारकों की निम्नलिखित सूची में से किसने विविधता के सिद्धांत को विकसित किया? मतलब ऐसे कुछ ऐसे थिंकर का नाम बताइए जो मैनेजमेंट में डाइवर्सिटी, विविधता को एक्सेप्ट करता है। तो इसका राइट आंसर है आपका एडवर्ड डेमिंग। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक प्रबंधन सिद्धांत के मूल तत्वों को बताता है? वैज्ञानिक प्रबंधक सिद्धांत, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी, ये सिद्धांत किस चीज़ को इंडिकेट करता है? तो इसका राइट आंसर है आपका विज्ञान, सद्भाव, सहयोग, वैयक्तिक दक्षता का स्तर, अनुभव आश्रित एवं व्यवहारिक नहीं है। चलिए उम्मीद करता हूँ कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। यदि किसी कॉन्सेप्ट को लेकर कोई डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। चैनल नया नया है तो इसको ग्रो करने में आपका सहयोग बिल्कुल चाहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, take care, God bless you.